हलो प्रेंड विल्कम बेक टो माइंट सनाल तो आज हम लोग यह अर्कड में हैं और यह दिन का सुरुवात है मेरा खैल से दिन का सुरुवात अच्छे चाई मिल जाए तो दिनका सुरुवात बहुती अच्छा से कुझां जाता है ताचली अभी की तड़ बहुती सुंदर प्लेश हैं अब को बहुत बहुत प्लेशस दिखने को मिलेगा चली यह रहा तंदूरी चाहा, सुवे सुवे का चाय का मज़ा चुछ अलग होता है अरे मस्चा फ्रेंट्स यह पीछे जो देख रहे हूं यह है यारक्यडू लेक कल रात में तो लेक बढ़िया दीख रहा था और वोटिंग हो रहा था, आज कुस महीं दुखा रहा है कि बादल आ जाता है फिर दो सेकेंड एक सेकन गेंदर फिर चला जाता है आप बहुत बड़ा लेक है वह बहुत बढ़ लेक है यहां भी यह जो इयरकर लेक आप देख रहे हैं यह बिल्कुल विचाइब सीयरकर टाउन का अंदर आता है यहाँ पे बहुत सारे लोग बोटिंग करने के लिए आते हैं लेकिन सुभे का जो वीडियो आपने देखा था या फोटो देखा था वो करीबन साड़े 10 या साड़े 11 बजी का सबस था लेकिन अभी का टाम 2.30 अब क्लियर वीजेबल है लेक का अंदर और हमने अभी पहुंच चुक हैं स्कूल में तो चलिए इसका बरे कुछ बताना चाहूं इस स्कूल का नाम है माउन्ट फॉर्ट स्कूल बहुत ही पुराना 1917 में स्कूल बना गया था और बहुत ही बड़ा इंटरनेटना स्कूल है यहर कड में और सबसी पुराना माउन्ट फॉर्ट स्कूल इंडिया में आप इसका अंदर पुरा जाओगे तो एक बहुत ही पढ़िया 10-15 मिनिट के वीडियो बन जाएगा लेकिन हम कोई अलाव नहीं किए अंदर जाने के लिए तो सिप अप में जितना हो सके उतना केप्टर करें कि आपको दिखाने के लिए कोशिस कर रहा हूँ और ये जो प्लेस आप देख रहे हो इसको कहते हैं फोगोडा पॉइंट ये और कड में सबसे उचाई पर ये प्लेस आता है इसको बहुत ही सारे लोग यहां पर दिखने के लिए आते हैं लेकिन सबसे बढ़िया टाइम रहेगा आपके लिए सड़े तीन से लेकी पांच बजे का अंदर क्योंगा अब हमने पांचे लेडी सिट पता ने लेडी सिट होता क्या है यहां पे सब लोग आया है दिख चलते उपर चलते उपर जाने का पता देलेगा क्या है लेडी सिट एक बहुती संदर भीयू पाइंट है आप यहां पर कभी आते हैं तो इसलम का टाइम पर आईए यहां पर आपको संसेट का साथ प्रकृती के सुंदर चीका मजा ले रहे सकते हो और बहुती सुन्दर प्लेस से और यहां का क्लाइमेट बहुती ठंड है और सही टाइम रहेगा यहां प्याने के लिए नभेमर से फ्रेबवारी जैसे आप लेडिस सीट से जो वहां पर जो भीवपॉण्ट वहां पर खतम कोई कि जैसे आप आओगे तो आप लेपरें साइट में बहुत सारा पॉप्पीम बहुत सारा आएल दोली बॉयल चोकलेट यह सारे दुखन मिलेगा अब अब नमन होगा तो भी ले सकते लिए यह रहा यॉर्कोट टाउन का नाइट व्यूव खास कुछ यहां पर नाइट में दिखने को नहीं मिलेगा या अच्छा रिस्टोरांट या होटल आपको नहीं मिलेगा हाँ आपको ननवेज खाना पसंद करते हो तो यहाँ पे फेमस तावा फिस तावा फ्राइ ट्राइ कर सकते हो मेरे खहल से आपको आच्छा लगेगा मैंने भी ट्राइ किया था मुझे बहुत ही अच्छा लगा था हाँ आपको कुछ खाना चाहते हो तो रोड साइट में से आपको दुखान मिलता है दिखने को आप उसी दुखान में आपको खाना खा सकते हूँ कि यहां पर आप जोरू ट्राइ कर सकते हो तंदूरी चाय इंफिल्डर को भी बहुत बढ़िया बनता है बहुत स्वाधिस्टे हैं पिने को मजा आएगा यहां पर आते हो तो हिंदी या इंग्लिज 99% लोग समझते नहीं या बोलते भी नहीं और आपको तामील लंग्वेज आता है तो बहुत बढ़िया है आप हार चीज में फाइदा उठा सकते हो या लोकल लोक से बात करी कुछ बार्गिनिंग कर सकते हो खासकर यहां पर ज् कुछ करीद करना चाहते हो या कुछ तो लोकल लेंग्वेज आप जानते हो तो ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए मैं आसा करता हूं आप कोई वीडियो